एक फोजी का दर्द क्या होता है उन कुरसी वालों को दिखाना चाहूँगी बताना चाहूँगी एक फोजी की मजबूरी हमें मत छुट्टी दो, मत भत्ता दो, बस काम यही अब करने दो, चाहे वेतन आधा कर दो, पर कुतों में गोली भरने दो, हर हर मोधी, घर घर मोधी, यह नारा सर के पार गया, इक दो कोडी का जेहादी, सैनिक को थपड मार गया, अरे तपड खाए गदारों के, इतने भी मजबूर नहीं, हम भारत मा के सैनिक है, कोई भड़े के मजदूर नहीं, अब और नहीं लाचार करो, हम जीते जी मर जाएंगे, खुद को देख न पाएंगे, इस वर्दी पर शरमाएंगे, फो जी वर्दी पर शरमाएंगे, या तो कुशमीर उन्हें दे दो अरे सुन लो सुनलो दिली ना करो क्रोम करो अब सेना को दू जिम्मे भारत जवानों को ना मर्द मां का आ चल सुच रहे बारत भारत मां का आ चल सुच रहे हम दागी भी बन सकते हैं दिल्ली गर यूही मोन रही हम बागी भी बन सकते हैं हम बागी भी बन सकते हैं एक मा कस्मीर में पिटने वाले फोजी बेटे से क्या कहती है जब देखती है कि उसका बेड़ा किस तरह गदारों से थपड़ खा रहा है तो क्या कहती है कि फोन कि जामाने बेटे को तूने नाक कटाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्यालाचारी थी कुछ कुछ कुछों की टोली कैसे तुम सेरों पर भारी थी तुम सेरों पर भारी थी गीदर बेट अब वो फोजी अपनी मान के बात सुनकर कहता है के माह इतना भीला चार नहीं था.. माह मेरी मजबूरी थी उपर से फरिमान नहीं تھा.. चुप्पी बहुत जरूरी थी... सरकारे ही पिटुआती है.. मा सरकारे ही पिटवाती है मा हम कौन गदारों से गोली का आदेश नहीं है दिल्ली के दर्बारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा कसम याज खाता हूँ तु गुडिया से कह दे मा ना बुझ दिल उसका भाई है सुनकर नाटा लो यारों सिर्फ सुनकर नाटा लो यारों एक फोजी के दस बातों को अन्होनी होने से पहले फैला दो इन बातों को तुम फैला दो इन बातों को बहना के सचे भाई हो तो सब को बता दो इन बातों को एक फोजी का दर्द भारत मता की जे भारत मता की जे भार तक जीता रहे अपना हिंदुस्ता